तो दोस्तों, अगर आपका software पुराना हो गया है, smartphone का software जो है पुराना हो गया है, mobile का बैकअप कम हो गया है, जैसे चलते चलते रुक जाता है, या फिर कोई आप एप्लीकेशन खोलते हैं तो अपने आप बंद हो जाता है, होम स्क्रीन पे आ जाता है, तो ये सारी डिटेल्स आज आपको हम इस video में बताने वाले हैं। अगर आपका mobile हैंग कर रहा है तो ये video देख के आप अपने mobile को हैंग करने से रोक सकते हैं। ये software अपडेट करने के लिए दोस्तों, आपके mobile का software अपडेट करने के लिए ना तो किसी cumputer की ज़रूरत पड़ेगी, ना किसी laptop की ज़रूरत पड़ेगी। ये आप अपने mobile से ही खुद से कर सकते हैं। मजाक नहीं दोस्तों, ये हकीकत है। अगर कोई कहता है दुकान वाला के पास अगर आप जाएंगे तो वो आपसे दो सौ ढाई सौ चार्ज लेगा, उसके बाद आपसे बोलेगा भी कि दो घंटे या तीन घंटे इतना समय लगेगा। तो दोस्तों दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। इससे दोस्तों मेरे चैनल पे आने वाली हर video आपको मिल जाएगी, आसानी से मिल जाएगी, क्योंकि हम हर टॉपिक पे ऐसी ही video डालते रहते हैं जैसे कि आपको हर जानकारी मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आप अपने mobile से अपना software kaise अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने सेटिंग्स में जाना होगा दोस्तों। देखिए, हमने अपना सेटिंग ओपन कर लिया है। जैसे हमारा Samsung का mobile है तो यहाँ सबसे नीचे दिखाई दे रहा है आपको, सबसे नीचे software अपडेट लिखा हुआ है। अगर आपका mobile कोई और company का है तो आप अबाउट फ़ोन में भी जाके ये कर सकते हैं। देखिए, हमने अपना अबाउट फ़ोन ओपन कर लिया है। उसके बाद इसको ऊपर करेंगे, यहाँ दिखाई दे रहा है software इंफॉर्मेशन। इसमें नहीं है दोस्तों, पीछे हो जाते हैं, आप चेक कर लेंगे। जैसे मेरे mobile में software अपडेट का ऑप्शन पहले से दिया हुआ है, लेकिन हर किसी mobile में ऐसा नहीं होता है। आपको अबाउट फ़ोन में जाना होगा, उसमें software अपडेट का ऑप्शन दिया रहता है, उसमें आप क्लिक करके software को अपडेट करते हैं। जैसे अब software अपडेट को हम खोल लेंगे, उसके बाद इंस्टा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे हमने अपना लेटेस्ट वर्जन पहले से ही डाउनलोड किया हुआ है, तो अगर हम अपडेट करना भी चाहेंगे तो अभी नहीं होगा।
जैसे दोस्तों आप देखते होंगे कि किसी के mobile में, किसी के mobile में अगर नया फ़ोन लिया हुआ है, जैसे मान लेते हैं एम आई का फ़ोन है, तो नया फ़ोन लिया हुआ है तो उसके mobile में जो बैकग्राउंड है, उसके बाद ऐप्स है, होम पेज है, ये सब कुछ अलग मतलब तरीके से दिखाई देता है। तो जैसे आपका एम आई का फ़ोन है तो अगर आप software को अपडेट कर देते हैं तो जैसा उसके mobile में होगा, मतलब कि जैसा उसके में सब कुछ दिखाई देता होगा, अगर आप अपडेट करेंगे तो सेम टू सेम एकदम नया वर्जन आपके mobile में भी आ जाएगा। तो देखिए हम डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे, कुछ समय लगेगा। देखिए दोस्तों, हमने पहले से ही अपना जो लेटेस्ट वर्जन है, हमारा भी मतलब कि वर्जन पुराना हो गया था तो हमने भी अपना mobile अपडेट किया। तो हमने एक नवंबर 2020 को अपडेट किया था तो शो कर रहा है। जैसे दोस्तों company समय-समय पर अपना वर्जन बदलते रहती है, तो आप समय-समय पे यहाँ आके चेक कर सकते हैं। अगर कोई नया वर्जन आया हुआ है तो आप उसको लोड कर सकते हैं, मतलब कि डाउनलोड। इसमें कुछ समय भी लगेगा। उसके बाद आप ये मत सोचिएगा जैसे कि mobile रिस्टार्ट होगा, रिबूट होगा, तो जो जो मतलब परमिशन मांगेगा आप उसको मतलब कि ओके करते जाएंगे। इसमें डरने की कोई बात नहीं है कि आपका जो mobile में वीडियो है, फ़ोटोज़ है और बाकी डाटा है वो डिलीट हो जाएगा या फिर कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।